गाड़ी छोड़ देंगे कहीं पर बैक पैकर करके निकलते हैं कहीं पर बस और ट्रेंस हैं और अजीब से टूटी-फूटी से सड़का खाना खाते गाते दिमाग चला कि अरकेदार ना धाम भी चले आते हैं तो बाबा का बुलाबा आ गया है अबना तचलता विर्दागरी यह रहेगा दिवाली पे इसको किस तुरी के से डैमेज भाड़ा है गुड मॉर्निंग फ्रॉम तोश आपको बाहर करने जारे दिखाते हैं सी लुक अड़ ब्यूटी ओफ तोश यहां से हम चलते हैं चलते हैं यह देखिए गाईज इदर स्नौ माउंटेन बिलकुल पास में और नीचे की साग्ड़ में आपको तोश विलेज देखने को मिलेगा कुछ पार्ट इदर भी है और कुछ यह देखा बहुत ही खुब सुरज जगह है और अभी टाइम हुआ करीब आठ बेजने वाले हैं तो रेडी होएंगे निकलेंगे इस पर शायद अनार लगे हैं गुद मॉनिंग गाइस फ्रॉम तोश एंड आसके प्रांथ सब ही यह है कि मुझे यह से निकलना है ज्यादा गुमने की चीजह नहीं है बस आप ट्रैक करके एक दू जिगह जा सकते हो इस प्रॉपर्टी से निकल के मैं आ चुका हूं और अपने बैक पैक करके निकले हैं यार यह बैक पैक वाला सीन भी मुझे अच्छा लगा आगे हैं एंड़ेज में कुछ ऐसा प्लान करते हैं जिसमें गाड़ी छोड़ देंगे कहीं पर बैक पैक करके निकलते हैं कहीं बस और ट्रेंड से कुछ नया एक्सप्रियंस होगा और ऐसा एक्सप्रियंस मुझे करना भी है हमेशा बाइक कार जीप यह सब चीज अच्छी नहीं लगती कभी ने कभी ऐसे बैक पैक करके भी निकलो तो यह लगी मैं जाता है तो रस्तों से गाय जा रही है और एसे रस् कि अडरेस की भी तो इस थरीके से गञां अंदर ढूर लगे मैं जिन से दुया निकलता रहता है और पत्ले पत्ले रस्ते हैं जिन से होके हम आदा ने पर जा रहे हैं पर से पानी कहीं पाड़ों से होते हुए और इस तरह भी एक चोटा सब रीज बना हुए और इधर से शुरू होता है तोष्ट मांकि पीसफुल सा विलेज या आप लोग आ सकते हो चीजी देख सकते हो अपना टास्क आभी साफ चुवल अपनी घाड़ी लेते हैं अपनी अपनी थार उठाते हैं उसमान व 14 निकलते आगे घाड़ीय हो जोती है procent अफिर बहुत आंगे दक पार्क करने पड़ अफिर आंपको पैत दर आना पड़ता है भी लेज के अंदर वीजिंग讲 अलगी इनका सीन है 300 रुपीज फॉर पार्किंग चौर्स फॉर वन नाइट सिटे के साब से भी चलो ठीक है चलता है लेकिन इत्में छोटे से विलिज में इस प्रीज है वाकि ठीक है यार सब बढ़िया है वो उपको वाइट पीक्स दिख रही होगी वो नीचे शाद ही कि शोड़ार नीचे से यह कई सारे tw electrons भी बने डहीं बहुत है लोग डिकरने जाते हैं व不錯 नीचे से विर्सनी-नी नाम के जिगाएवार से लोग प्रैक भी करने जाते हैं यह उग जर्मार किदी अपने अपने त्छारcket यह खड़ी इंड भी इसको लेके निकलेंगे नीचे क तरफ यहां देखर लोग गाड़ियां दो रहे हैं सुपर सुपर यह भी एक टास्क है यार पाड़ों की रानी को सुपर सुपर चमकाना जरूरी है जरूरी है जरूरी है भाईजी क्या करना भाईजी तो इस शांदार से जिगहें पर दो मिंट इस्टेलिया और दो तिन एपल खाए हैं तो बड़ा पेश ने कुछ गया है तो रिलेक्स अच्छा फील हो रहा है अच्छा आप देख सकते हैं अधर देखो वहां से उपर से पानी आरहा है जो नीचे से होते वह आगे रिवर में मिल रहा है तेखो कितनी पतली और अजीव से टूटी-फुटी से सड़के हैं जिसको हम आराम से देर देर करके पार करते हैं बहुत ही रदी मामला यार यार इस रूट पे आपको टूटी-फुटी फुटी फुटी मिल जाएगी और हम देख रहे हैं कोई पार्किंग थोड़ा सा तो घूम के आएंगे यार कस हो लाए हैं तो तो घूम के आचुके कसोल की मार्केट में थोड़े बहुत सिनेमाटिक वीडियो बनाए आप लोगों ने देख ही लिए होंगे अभी कसोल से निकलते हैं आगे के डेस्टिनेशन या तो अभी कुछ डिसाइड नहीं हुआ है एक जिगां बेठेंगे खाना काएंगे काना काते काते हम चीज को डिसाइड करेंगे कसोल की ब्यूटिफुल से कलर्फुल मार्केट और यहां की लाइब भी कलर्फुल है आप समझदार हो समझ जाओगे कि यहां पर की दी एक बार कैम्पिंग और यह जगह है जस्त कसोल करोस करते ही है साथ में रिवर साइड है यहां से कुछ फूट वगे रखाते हैं आप प्रॉंटा उट रखे हैं चाय उट रखें लिगा है फिर निकलेंगे अचाना काते खाते कुछ मेरा बन जाएगा खाना खाते खाते एक बहुत शांतार सा प्लान बना लिए हमने अब हम कहां जा रहे हैं उस चीज का तो सब से ना इस बार जो जो मैंने प्लान कि वह था ना लाइफ में जैसे मैं स्पीती कभी नहीं जा पाया का जा मना ली नहीं हो पाया था बाइक से जंसकार नहीं हो रहा था और खादारनाथ भी नहीं हो रहा था तो सारा एक साथ ही कर लेते हैं सब चीजे हो गए यह बस केदारना सब जगें जाके आचुके हैं और बाबा का शिर्वादब ने साथ है आज की जर्णी में हर हर महादेव बॉल तो बाबा का बुलावा आ गया है के दारनत के लिए अभी सुब से पहले हमें कराना है रजिस्ट्रेशन चार दाम यात्रा के लिए वो खुछ से कर लो जाहे तो अनलाइन करवा लो में आज हम चंडिकर स्टे करेंगे और चंडिकर से सारे काम फिनिश करा के कल हम निकलेंगा हरिदवार के लिए तो अप रेडी रहे बहुत सा रिची जाएंगे और इस बार शायत में दिवाली भी बाहरी मना हमगा अपने गाड़ी में डेकोर कर लेंग लाइटिंग बाइटिंग लगा के अबना तो चलता है फिरता गरी यही रहेगा दिवाली पे जाइस वो टनल है जो नहीं बनी थी एंड टनल की हालत देखवा आप किस तरीके से लैंड स्लाइड हो रखा है मतलब बंदी हो गई है यार यह टनल एक तरीके से कह सकते हैं कि दुबारा इन पर काम हो रहा है और रोड ने देखो हर तरफ से कटी पड़ी है बुरी तरीके से प्रकरती के आगे तो जुकना पड़ेगा भाई जुकना ही पड़ेगा कितना ही जोर इस तरफ भी बिलकुल किस तरीके से डेमेज हो पड़ा है मामला सारा कुछी तूटा फूटा पड़ा और यहां भी टनल का गेट आएगा होफ़ली यह उपन हो यह उपन हो तो हम एक रस्ता काफे नियर हो जाएगा तो यह टनल ओपन है यह अपने लिए अच्छा संकेता है कि अधिया जाएगा रहा है ना मुझे लग रहा है यह मंडी के आसपास हम पहुझ गया और यह वह जब बादल फटे थे तो उपर से जो मिटी आई थी ना नीचे कि इस पतली कर दी गई है और वो देखो उपर से डैम से पानी आ रहा है कभी हम वहाँ से जाया कर देते यह अरिया तो बिलकुल टूट गया था जिसको भी दुबारा काट पिट के डौलप किया है यहां हम उस ब्रीज के उपर से जाया कर देते और यह वाला तो रस्ता भी नहीं था यह वाले सारे रस्ते बादे मनाएगे हैं हिजर तो भाई बहुत बहुत बुरे हालात हो गए थे उन दिनों चोड़ों बिट्टी तो एक्स्ट्रीम उड़ रही है वाई एक्स्ट्रीम फंदो टैम आया था वहां रस्ते काफी डैमेज से हो रहे हैं पता नहीं किसके तरीके के बाद जस्त मेने एक ब्रेक लिया है कॉफी ब्रेक और वह आगे अपनी थार कड़ी है आज चंडिकट स्टे करें को चंडिकट बहुत सारे काम करने है कई सारी शॉपिंग करनी है थ चंडिकट के बाद है हां रिदवा रिष्यकेस होते वे उपर केदारनाथ का ब्लान बन रहा है कुछ शॉपिंग भी करें कुकि सारे कपड़े अपने हो चुके बिगंदे तो कुछ कपडे दो भी लेंगे और कुछ कपड़ों के शॉपिंग भी कर लेंगे नहे है यह कोई कि यह सारे लू जो रुखे हैं तो यह सारे ने ठीक करवाएंगे हम टाइट करवाएंगे और गाटी के कंडिशन तो बहुत बुरी है चंडी कर ले जाने लाइक तो नहीं है लेकिन जितनी गंदी होती है तार उतनी सक्सी लगती है ये बात तो है अरे यार नाम कभी गंदा होना चाहिए लोर्ड शिवा की फोटो कभी गंदी नहीं होनी चाहिए भगवान की फोटो साफ करो एंड खुद का नाम साफ करो यह दो तो हमेंसा चीज़ें साफ रहनी चाहिए आयला महादेव कितना खुबसूरत टैनल आया देख सकते हैं आप इसकी ना जो एक अलाकारी है ना यह बड़ी शांदार की हुई है इमाचल की सीमा खतम हो जाती है और पंजाब शुरू हो गया है हर बार सोचता हूं किरतपुर साइब गुर्दवारे में एक बार मत्था टेक कहेंगे लेकिन कभी हो ही नहीं पाया जब भी इदर आता हूं हमेशा लेट हो जाता हूं चाय और पॉंठा ले लिया है क्योंकि और कुछ सनेक्स में ज़े समझ नहीं आ रहा था कर आत को डिनर तो लेटी हो जाता है और मैं कड़ा हूं अभी सुक्देव टापा तो जिस लोकेशन पर जाना आपने को वह यहां से 10 किलोमेटर है और चंडीगड में हमने एंट्री ले लिए यह मुहाली वाला इलाका है हमारी थार लेके पहुंचे हैं साक को ओटो मोबाइल करके हैं यहां पे चंडीगड में होफ़ली इसके नटवर्ट आए वो सारी ची अब उसके बाद यहां पूरा सारा समान उतारना पड़ता है तब जाके वो चीजें सही होईगी पिंग करके हैं और गाड़ी पैक कर देते हैं भाई अभी निकलते हैं कोई नहीं लोकेशन देखते हैं ज्यादा कुछ यहां पे थानी ऑप्शन तो एक दो चीजें खरीद है स्वेटर शर्ट बगेरा शॉपिंग चाल लिए अपनी खाने पीने का समान होटल रूम में यकीं भी रूपो तरह से चीजें अप्वास होनी चाहिए है अपड़े दोने के भी सारी समान डाल दी है तो शॉपिंग भी कर ली थी हमने जूडियों से बाकी कल मॉर्णिंग चाहिए है तो यहां से कुछ चीजों की शॉपिंग कर ली है उरो में क्या-क्या चीजें चाहिए की जो जो मिल रहा है गड़ी में पैक करते जाओ क्योंकि यह त्री बहुत लंबी होगी और चीजें डाले जाओ मैंने इसमें बहुत सारी खीर ले लिए है यहां के तो कर दो कर दो कर दो